Hello everyone, welcome back to the channel. अगर आप ignou के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। ignou में इकोनॉमिक्स ऑनर्स जो रिसेंटली एक कोर्स लॉन्च हुआ है उसमें mathematical method in economics part 1 part 2 यानी कि BECC 102 and BECC 104 launch किया है। अब बच्चे इकोनॉमिक्स ऑनर्स तो करना चाहते हैं लेकिन उनका प्रॉब्लम ये होता है कि उनका मैथ्स में बैकग्राउंड नहीं होता है या फिर उन्होंने 11th 12th में मैथ्स नहीं पढ़ा होता है और अगर पढ़ा है तो उनकी उसमें कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होती है। ऐसे बच्चे इन दो कोर्सेज में बहुत प्रॉब्लम फेस करते हैं which is BECC 102 and 104। यहाँ पे हम आपकी बहुत हेल्प कर सकते हैं। We have a solution for you. अगर आप ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ignou से इकोनॉमिक्स ऑनर्स कर रहे हैं और मैथ्स आपको बहुत ज़्यादा परेशान करता है, so don't worry, we have a solution for you. आपको गूगल प्ले स्टोर से ArthaShala ऐप डाउनलोड करना है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं। और आपको ऐप डाउनलोड करने के बाद में उसके स्टोर सेक्शन में जाना है। जब आप उसके स्टोर सेक्शन में जाएंगे तो आपको ignou का ये कोर्स दिखेगा which is mathematical methods in economics BECC 102 and 104, यानी कि दोनों सेमेस्टर का कोर्स एक साथ। As far as content is concern, content में अगर आप देखेंगे तो BECC 102 में पूरे 6 ब्लॉक हैं। 6 ब्लॉक्स में क्या है, ब्लॉक 1 आप देखेंगे यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, पूरी इसमें यूनिट है। मैं आपको एक एक ब्लॉक की सारी यूनिट जो है वो चेक करा देती हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे as far as course content is concerned. Block 2 में आप देखिए, ब्लॉक 2 में आपके यूनिट 4, यूनिट 5, यूनिट 6 हैं। ब्लॉक 3 में आप देखेंगे आपके पास 29 वीडियोस हैं, limits, continuity, derivatives, higher order derivatives. इसके बाद में ब्लॉक 4 में आपकी 5 वीडियोस हैं जिसमें आपको कॉन्वेक्स फंक्शन ऑप्टिमाइजेशन पढ़ना है। Then block 5 में आपको integration पढ़ना है। ब्लॉक 6 में आपको डिफरेंस इक्वेशन पढ़ना है। BECC 102 में 6 ब्लॉक्स हैं जिसके अंदर आपके 16 यूनिट्स हैं। अब 16 यूनिट्स के बाद में BECC 102 खत्म हो जाता है, लेकिन मैथ्स खत्म नहीं होता है इकोनॉमिक्स ऑनर्स में। मैथ्स के लिए फिर आपको सेकंड सेमेस्टर में BECC 104 भी पढ़ना होता है। BECC 104 में आपके 4 ब्लॉक है और 10 यूनिट हैं। तो ब्लॉक 1 में आप देखिए आपको सारी यूनिट देखने के लिए मिलेंगी, यूनिट 1, यूनिट 2। ब्लॉक 2 में फिर आप जाएंगे आपको 2 यूनिट देखने के लिए मिलेंगी, first order differential equation, second order differential equations. Then block 3 में आपको तीनों यूनिट देखने के लिए मिलेंगी, यूनिट 5, यूनिट 6, यूनिट 7। ब्लॉक 4 में आपको अनकंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन तीनों के तीनों यूनिट देखने के लिए मिलेंगी। आप कंटेंट देख सकते हैं। अब अगर हम इस कोर्स के फीचर्स की बात करें तो इसका सबसे पहला फीचर्स तो ये है कि BECC 102 and 104 का कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस का कवरेज है, यानी कि जितना भी सिलेबस आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए रिक्वायर्ड है वो सब आपको यहाँ पे मिलेगा।
और दूसरा इसका सबसे बड़ा फीचर ये है कि जो एग्जाम्पल्स ignou के बुक में यूज हुए हैं उसके अलावा जितनी भी रेफरेंस बुक ignou के बुक्स में सजेस्ट है, जब आपने ignou की बुक्स पढ़ी होंगी तो हर चैप्टर के एंड में आपकी रेफरेंस बुक्स आती हैं, तो उन रेफरेंस बुक में जितने भी बुक्स का मेंशन है उसका जितना भी बेस्ट इसमें कंटेंट है वो एक्सट्रैक्ट करके डाला गया है। तीसरी इसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो मिलता है वो डाउट क्लियरिंग फैसिलिटी का मिलता है। जैसे ही आप ऐप के चैट सेक्शंस में जाएंगे तो यहाँ पे आप इसमें अपना मैसेज जो है वो लिख के टीचर्स के लिए छोड़ सकते हैं और जो टीचर्स हैं वो इसमें आपके जो डाउट है उनको क्लियर करेंगे। देखिए जैसे कि ArthaShala है, आप ArthaShala के जाके आप यहाँ पे कोई भी मैसेज डाल सकते हैं और जैसे ही आप ये मैसेज डालेंगे वो मैसेज इमीडिएटली हम तक पहुंचेगा और हम आपकी डाउट क्लियरिंग में हेल्प करेंगे। नेक्स्ट सबसे बड़ा फीचर ये है कि जो ignou के बच्चों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है असाइनमेंट कैसे बनना है, असाइनमेंट कैसे बनाए, तो असाइनमेंट्स के जितने क्वेश्चंस हैं उन सब का सोल्यूशन आपको इन्हीं के बेसिस पे मिल जाएगा। मैं ये नहीं कह रही हूँ, माइंड it, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जो असाइनमेंट्स है उसका वर्ड टू वर्ड हमने क्वेश्चंस को सोल्व किए हैं, लेकिन जितने भी कॉन्सेप्ट असाइनमेंट्स में पूछे जाते हैं वो सब यहाँ पे डिटेल में डिस्कस हुए हैं। अगर आप BECC 102 104 के स्टूडेंट हैं तो प्लीज एक बार इस कोर्स को चेकआउट कीजिए। इस कोर्स का जो फ्री कंटेंट है, इस कोर्स में 13 लेक्चर्स ऐसे हैं जो फ्री हैं, उनको चेकआउट कीजिए और please go and check out the course, this might be very helpful for you. और आने वाले टाइम में हम BECC का पूरा कोर्स लेकर आने वाले हैं, यानी कि BECC 101, 102, 103, 104 पूरा कॉम्बो कोर्स फर्स्ट ईयर का, then second year, third year, सारे कोर्सेज आपको हमारे ऐप में मिलेंगे। अगर आप सेकंड ईयर में हैं, थर्ड ईयर में हैं तो this app will be very helpful for you. तो आप ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऐप को डाउनलोड करने के बाद फ्री जो उसमें कंटेंट है उसको देखिए, फ्री कंटेंट देखने के बाद में डिसाइड कीजिए whether it is worth it और not. I hope you like the video. If you like it please like it, share with your friends, channel को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और ऐसे ही हम कंटेंट आपके लिए लाते रहें, ऐसे ही अच्छे अच्छे कोर्सेज हम आपके लिए लाते रहें। Until next time, thank you so much.